तो दोस्तों आज 24 जुलाई 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे इंडिया का largest individual company Reliance industry limited share के बारे में, जिसके ऊपर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। तो आज की डेट पे शेयर क्लोजिंग दिया दो हज़ार चार सौ अट्ठासी पॉइंट पे करीब 2% गिरावट के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल सेम टाइम वीडियो में मेंशन भी किया था कि reliance के अंदर आज हल्का सा करेक्शन हो सकता है, बट लोग जो सोच रहे हैं कि Infosys ऐसा सात आठ परसेंट गिर जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। क्योंकि देखिए कंपनी का जो इस बार रिजल्ट आउट हुआ उसमें ओ टू सी बिजनेस में एक्चुअली चूक हुआ था, मतलब जो गिरावट हमें ड्रॉप देखने को मिला था वो ओ टू सी बिजनेस पे। बाकी अगर हम बात करें रिटेल सेगमेंट पे काफ़ी शानदार ग्रोथ हुआ था, मार्जिन के अंदर भी इंप्रूव हुआ था। इवन डिजिटल सेक्टर की बात करें यानी reliance जियो, वहाँ पे भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला था। अब चलिए फटाफट हम देख लेते हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स है। और जो ब्रोकरेज कंपनी ने आज सुबह सुबह reliance इंडस्ट्री की रिजल्ट के ऊपर बेस करके उसके ऊपर रेटिंग दिया, टारगेट दिया, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे क्या आपका आगे का रणनीति हो सकता है। तो रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को प्लीज़ बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो बहुत सारे ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज ने इसको कवर किया, बहुत सारे डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनीज ने इसको कवर किया। तो एक एक करके शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट में जो सारे ब्रोकरेज कंपनी ने, अ, स्टेटमेंट दिया, तो आप देख सकते हो गोल्डमैन सैच। तो गोल्डमैन सैच एक ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी है, उनके तरफ से बाई का रिकमेंडेशन दिया, टारगेट प्राइस दिया। कोई ब-, देखिए कोई बहुत हाई फाई टारगेट नहीं दिया, बट स्टिल आज की डेट में जो शेयर पोजीशन है उससे तो ऊपर लेवल पे टारगेट दिया दो हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये का। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कोटक की तरफ से ऐड करने का रेटिंग दिया यानी बाई करने का टारगेट प्राइस दिया दो हज़ार सात सौ रुपये का। तो यहाँ पे भी हमने देखा कि जो कि बाई का रेटिंग साथ में पॉजिटिव टारगेट। नेक्स्ट अगर हम बात करें नुभामा, नुभामा की तरफ से दोस्तों तीन हज़ार के ऊपर टारगेट दिया, साथ में बाई का रेटिंग। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि आपका क्या सजेशन है, मतलब आपके अकॉर्डिंग नेक्स्ट बारह महीने यानी एक साल में क्या टारगेट हो सकते हैं reliance इंडस्ट्री का। जैसे कि अलग-अलग ब्रोकरेज कंपनीज अपना अपना रेटिंग दिया, टारगेट दिया, आप भी अपना रेटिंग अपना टारगेट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर देना, ठीक है। जैसे कि नुभामा ने दिया तीन हज़ार अट्ठासी रुपये का टारगेट। I think कि reliance के शेयर जिस रफ्तार से ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, खास करके इसका रिटेल सेक्टर के बिजनेस, डिजिटल सेक्टर का बिजनेस, पावर सेक्टर का बिजनेस जिस रेफ, अ, यहाँ पे मतलब मोशन के साथ यहाँ पे मूव कर ऊपर की तरफ, कहीं ना कहीं देखिए ये एक साल के भीतर I think achieve हो सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें देखिए reliance के जो रिजल्ट है उसके ऊपर बेस करके टोटल चालीस एनालिस्ट ने दोस्तों इसके ऊपर रेटिंग दिया, टारगेट दिया। चालीस एनालिस्ट में टोटल 82 पॉइंट, यहाँ पे आप देख सकते हो 82.5% एनालिस्ट इसके ऊपर बाइंग का रेटिंग दिया। ध्यान से देखना, लोग बोल रहे हैं कि इसका रिजल्ट खराब आया, और रिजल्ट के दिन भी मैं आपको बार-बार बोला था इसका रिजल्ट खराब नहीं आया। बेसिकली एक पर्टिकुलर जो सेगमेंट है ओ टू सी बिजनेस, ठीक है, जो पेट्रोकेमिकल सेक्टर के बिजनेस है उसमें खराब हमें देखने को मिला। बाकी जो ग्रोथ बिजनेस है जैसे कि रिटेल हो गया, जियो हो गया, वहाँ पे कोई खराबी नहीं था। और जिस वजह से आपने देख लिया कि आज जो बड़े ब्रोकरेज कंपनीज है सारे के सारे, मतलब ज़्यादातर अगर हम बात करें पॉजिटिव रेटिंग दिया, पॉजिटिव टारगेट दिया। अभी तक जो जो देखा, आगे भी देखेंगे। ये देखिए बाई का रेटिंग दिया 82.5% एनालिस्ट, होल्ड का रेटिंग दिया 10% और सेल का रेटिंग दिया सिर्फ और सिर्फ 7.5%। तो आप समझ सकते हो कि reliance के ऊपर ऐसा क्यों दे रहा है, क्योंकि देखिए लोगों को ये भी आशा है कि जेएफएसएल का शेयर जब बाजार में लिस्ट होगा उसके बाद मे बी इन फ्यूचर में या नियर फ्यूचर पे आपको reliance का जो रिटेल है उसका भी आपको डीमर्जर देखने को मिल सकता है। अब देखिए यहाँ पे जो हाईएस्ट टारगेट आया यहाँ पे दिया है, ये एक, एक बार देख लीजिए, ये देखिए हाईएस्ट टारगेट दिया तीन हज़ार दो सौ रुपये का। कौन दिया ये देखिए, यहाँ पे दिया है रिसर्च, जो न्यू स्ट्रीट रिसर्च ने यहाँ पे टारगेट दिया तीन हज़ार दो सौ रुपये का, सबसे हाईएस्ट टारगेट। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिटी, सिटी की तरफ से, सिटी एक ब्रोकरेज कंपनी है, ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी, उनके तरफ से भी 2750 का यहाँ पे टारगेट प्राइस आया, साथ में बाई की रेटिंग के साथ। उसके साथ साथ देखिए इसको जेपी मॉर्गन ने कवर किया। जेपी मॉर्गन ने हाँ पहले जो टारगेट दिया उसको थोड़ा हद तक कट किया, बट स्टिल देखिए टारगेट तीन हज़ार चालीस रुपये का दिया जेपी मॉर्गन ने, ठीक है। बस साथ में बाई का रेटिंग, ये देखना, ये देखिए बाई का रेटिंग दिया, साथ में टारगेट प्राइस तीन हज़ार चालीस रुपये का। मॉर्गन स्टैनली की बात करें उनके तरफ से भी दोस्तों टारगेट के अंदर कटौती जरूर देखने को मिला, बट स्टिल बाई का रेटिंग, साथ में देखिए पहले जो टारगेट दिया था तीन हज़ार दो सौ दस, इसको कट करके तीन हज़ार का टारगेट दे दिया, ठीक ठाक है। मतलब आज की रेट पे जहाँ पे शेयर है उससे तो काफ़ी हाई लेवल पे ये टारगेट दिया। उसके बाद देखिए जेफरीज, जेफरीज की तरफ से भी भाई साहब सेम टू सेम देखिए बाई का रेटिंग, साथ में ये देखिए बाई का रेटिंग, साथ में टारगेट प्राइस में दिया दो हज़ार नौ सौ पैंतीस रुपये। मतलब अगर हम बात करें जो सारे टॉप टॉप ग्लोबल ब्रोकरेज या जो डोमेस्टिक ब्रोकरेज है उनके तरफ से most of the brokerage company जो है नाइन्टी परसेंट आप पकड़ लीजिए रफली कि बाई का रेटिंग दिया, साथ में पॉजिटिव टारगेट दिया, कोई दो हज़ार सात सौ पचास तो कोई तीन हज़ार, को, कोई तीन हज़ार दो सौ का। अब दोस्तों आपका क्या विचार है इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। आज के डेट पे दोस्तों एक और शानदार अपडेट आया, ये देखिए Reliance Jio likely to launch new version of Jio book laptop soon. तो reliance एक न्यू लैपटॉप दोस्तों यहाँ पे मार्केट में लॉन्च करने जा रहा है जियो बुक नाम करके, ये बहुत ही जल्द लॉन्च होगा। ये देखिए आज का लेटेस्ट अपडेट चौबीस जुलाई का। तो देखिए इसके पहले भी हमने देखा था जियो ने अपने फ़ोन लॉन्च किया था, फोर जी फ़ोन लॉन्च किया था इसी साल पे। उसके पहले भी हमने देखा बहुत सारे ऐसे जो गैजेट्स है, प्रोडक्ट है, कंपनी लॉन्च किया था। अभी दोस्तों लैपटॉप लॉन्च करने का प्लान किया। आज की डेट अगर हम बात करें शेयर्स का, देखिए शेयर में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम के साथ काफ़ी शानदार डिलीवरी भी देखने को मिला। ये देखिए मार्केट क्लोज हो जाने के बाद लगभग 36, ज़्यादा क्वांटिटी नहीं फिर भी बाइंग साइड में अमाउंट लग चुका है 36 क्वांटिटी का शेयर। साथ ही साथ आज वॉल्यूम में भी काफ़ी मतलब गेन देखने को मिला, ऑलमोस्ट एक करोड़ क्रॉस कर चुका है। इन जनरल एक करोड़ क्रॉस नहीं करते, एक करोड़ अठारह लाख के ऊपर reliance का शेयर ट्रेड होना मतलब बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये बड़े कंपनी है। आप समझ सकते हो उसमें अगर अठहत्तर लाख के ऊपर डिलीवरी उठाना मतलब कितने ज़्यादा लोग इसमें इन्वेस्ट किया। ये जो गिरावट का एक्चुअली जो गिरावट है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए बार बार मैं बोलता हूँ फ़ायदा है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी, लोग समझते नहीं है।
आज के डेट में देखिए जब शेयर में गिरावट हो रहा है, लोग यहाँ पे सेल कर करके निकल रहे हैं और इसको खरीद कौन रहा है, बड़े इन्वेस्टर्स ऑब्वियसली। इस वजह से 66% के आसपास हमें डिलीवरेबल परसेंटेज भी दिखा, मतलब यहाँ पे दिख रहा है। तो ये सारे सिग्नल है कि बड़े कंपनीज के अंदर 66% डिलीवरी इतना हाई वॉल्यूम के साथ ट्रेड हो रहा है। तो मतलब दोस्तों यहाँ पे बड़े investors, brokerage company, rating agency company लगातार पॉजिटिव रेटिंग दे रहा है, पॉजिटिव टारगेट दे रहा है, तो यहाँ पे बड़े इन्वेस्टर इन्वेस्ट कर रहा है। अब चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर, क्या इसका सपोर्ट लेवल है, क्या रेजिस्टेंस लेवल है, क्या टारगेट हो सकता है, सब कुछ हम डिटेल में मैंने ओपन कर लिया RELIANCE इंडस्ट्री की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। तो शुरू करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना। तो देखिए ऑब्वियस बात है कि RELIANCE की शेयर लास्ट दो तीन दिन में काफ़ी करेक्शन देखने को मिला, खास करके डीमर्जर होने के बाद। ऑब्वियसली डीमर्जर के नेक्स्ट डे प्राइस के अंदर एडजस्टमेंट हुआ, फ्राइडे के दिन भी गिरावट हुआ था। मैक्वेरी ने, मतलब मैक्वेरी नाम करके जो यहाँ पे ब्रोकरेज कंपनी, उन्होंने उस दिन टारगेट के अंदर कटौती किया था आज की डेट पे रिजल्ट के इंपैक्ट। और जिस वजह से इसका जो आर एस इंडेक्स है एकदम से स्ट्रॉन्ग जोन पे जहाँ पे पहुंच गया था, वहाँ से गिरते गिरते ऑलमोस्ट न्यूट्रल जोन पे या आप बोल सकते हो वीक जोन के काफ़ी नज़दीक पहुंच चुका है। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल आ रहा है कि अगर और गिरावट हो गया, सबसे पहली बात देखिए गिरावट होने का चांस काफ़ी कम है। अगर आपने ध्यान से आज RELIANCE की शेयर को ट्रैक किया तो आपको मालूम होगा शेयर बहुत समय ढाई हज़ार के ऊपर भी स्टेबल था। अब देखिए मार्केट का भी कुछ हद तक इंपैक्ट देखने को मिला, ढाई हज़ार के आसपास बार बार रेजिस्टेंस मिला, तो जिस वजह से क्लोजिंग ढाई हज़ार से तीस हज़ार, मतलब एकदम ठीक नीचे दो हज़ार चार सौ सतासी रुपये पे दिया। इनकेस अगर नीचे की तरफ और मूव करता है तो कहाँ पे सपोर्ट मिल सकता है, तो सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा दो हज़ार चार सौ पचास रुपये पे, क्योंकि इसका जो रेड कलर का लाइन यानी पचास दिन की E M A exponential moving average जिसका नंबर निकल कर आए दो हज़ार चार सौ तैंतालीस, वो धीरे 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 करके ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। तो अप्रॉक्सीमेटली रफली पकड़ लीजिए दो हज़ार चार सौ पचास, यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट है। ऊपर की तरफ बात करें रेजिस्टेंस, जहाँ पे आज आ, शेयर को रेजिस्टेंस मिला था ढाई हज़ार, ये मैं नियर टर्म का बोल रहा हूँ, लॉन्ग टर्म का नहीं, नियर टर्म का, शॉर्ट टर्म का, ठीक है। तो ये इमीडिएट अगर हम बात करें लोअर साइड में सपोर्ट है, ऊपर की तरफ ये रेजिस्टेंस है। इसको अगर ब्रेक कर लिया तो कहीं ना कहीं ऊपर की तरफ मूव करेगा। ढाई हज़ार अगर मूव करके ऊपर पहुंच गया तो डेफिनेटली मूव करेगा। अब देखिए ढाई हज़ार के पीछे और भी रीज़न है। कुछ दिन पहले जब शेयर के अंदर मूवमेंट आया था लास्ट एक महीने पहले, तब भी आप देख सकते हो ढाई हज़ार के आसपास ही कहीं ना कहीं एकदम स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिला था। बाकी बात करें देखिए Bollinger band, same to same देखिए बॉलिंजर बैंड का जो लोअर बैंड है उसको ऑब्जर्व कीजिए, धीरे धीरे ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, मतलब यहाँ पे भी कोई बहुत बड़ा खतरे की सिग्नल नहीं है कि नीचे की तरफ शिफ्ट होना, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो I think कि देखिए ये सारे इंडिकेटर्स के ऊपर बेस करके, brokerage company, rating agency company के ऊपर बेस करके, कंपनी की परफॉर्मेंस, कंपनी बिजनेस के ऊपर बेस करके I think long term investors को यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके माल उठाना चाहिए। ये मेरे पर्सनल ओपिनियन है। बाकी दोस्तों कुछ भी फाइनल डिसीजन लेने से पहले आप खुद भी इसको बस स्टडी करना, उसके बाद ही जाके इन्वेस्ट करना, ठीक है। बाकी आपका अगर शेयर है, चाहे प्रॉफिट में हो या लॉस में हो, I think आपको होल्ड करना चाहिए। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।